Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे chemistry के जो आपके वेरी शॉर्ट आंसर या वन लीनियर क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, उनकी, ठीक है, यानी कि एक लाइन में उत्तर देने वाले आपके क्वेश्चन, ठीक है, जिन्हें अति लघु उत्तरीय प्रश्न कहते हैं, तो इनके बारे में हम बात करेंगे। फर्स्ट यूनिट रहने वाला है आपका आज, ठीक है, तो इसमें जितने भी आपके फर्स्ट यूनिट के वेरी शॉर्ट आंसर या वन लीनियर क्वेश्चन आंसर हैं उनको हम जानेंगे, ठीक है, डिस्कस करेंगे उनके बारे में, किस तरह से हमसे ये पूछे जाते हैं और हमने कितना आंसर जो है लिखना है, ठीक है। आपको एक ही लाइन में आंसर देना होता है, ठीक। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपका है, कह रहा है कि कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, क्या फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कार्बोहाइड्रेट का सामान्य सूत्र क्या है। जो आपके कार्बोहाइड्रेट होते हैं उनका सामान्य सूत्र, ये हमने लॉन्ग में सबसे पहला जो आपका क्वेश्चन है उसको हमने जाना था कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, क्या कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, जिनमें आपका कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन इस तरह के आपके एटम्स होते हैं, ठीक है। तो ये क्या होते हैं आपके पॉली पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन, ठीक है, पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और पॉलीहाइड्रोक्सी आपके क्या होते हैं कीटोन, ठीक। तो ये आपके क्या कहलाते हैं कार्बोहाइड्रेट कहलाते हैं, ठीक है। इनके अगर सामान्य सूत्र की हम बात करें तो क्या हो जाएगा, इनका सामान्य सूत्र हमने पढ़ा था, पढ़ते वक्त क्या था आपका सी एक्स और ब्रैकेट में क्या था आपका एच टू ओ, जिसका क्या था होल वाई, ठीक है, क्या सी एक्स एच टू ओ का होल वाई, ठीक है, यानी कि ये जो वाई है ये आपका क्या है नंबर है, ठीक है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है। इसी तरह से यहाँ पर आपका जो सी एक्स है तो यहाँ पर एक्स आपका क्या है टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, ये एक नंबर है, ठीक है, जो कि बताता है कार्बन कितने होंगे आपके, हाइड्रोजन कितने होंगे आपके, ऑक्सीजन कितने होंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपका क्या हो जाएगा सामान्य सूत्र हो जाएगा आपका कार्बोहाइड्रेट का सी एक्स और एच टू ओ का होल वाई, ठीक है, क्या हो जाएगा सी एक्स एच टू ओ का होल वाई, जो कि या आप एक्स भी लिख सकते हो या वाई लिख सकते हो, ठीक है। ये क्या है एक नंबर प्रेजेंट करता है कि आपका इसका जो पूरा आपका एच टू है, एच टू ओ है, ठीक है, यहाँ पर आप चाहे एक्स लिख दो या वाई लिख दो, ये क्या करता है नंबर बताता है, ठीक है, नंबर ऑफ ऑक्सीजन और हाइड्रोजन कितने हैं। तो इस तरह से क्या हो जाएगा आपका सामान्य सूत्र आपका हो जाएगा ये हो जाएगा, ठीक है, किसका कार्बोहाइड्रेट का, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन की हम बात करें तो कह रहा है कार्बोहाइड्रेट किन उत्पादों का मुख्य वर्ग है, यानी कि कौन कौन से उत्पाद जो है कार्बोहाइड्रेट के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, तो ये आपको बताना है। तो ये जो जितने भी आपके प्राकृतिक होते हैं, कौन से नेचुरल प्रोडक्ट, ठीक है, क्या नेचुरल प्रोडक्ट का जो है ये मुख्य वर्ग है क्या कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट में नेचुरल प्रोडक्ट को हम रखते हैं, ठीक है। थर्ड, कार्बोहाइड्रेट के नाम के अंत में कौन सा प्रत्यय लगाते हैं भैया, कार्बोहाइड्रेट के नाम के अंत में कौन सा प्रत्यय, मतलब सबसे पीछे क्या लगा लगाते हैं, सफिक्स जिसे बोलते हैं। तो हमने पढ़ा था कि जो आपके कार्बोहाइड्रेट होते हैं वो क्या होते हैं आपके पॉलीहाइड्रोक्सी, कैसे होते हैं पॉलीहाइड्रोक्सी पॉलीहाइड्रोक्सी आपके एल्डिहाइड या कीटोन, ठीक है, पॉलीहाइड्रोक्सी आपके एल्डिहाइड या कीटोन। तो जो पॉलीहाइड्रोक्सी आपका एल्डिहाइड शर्करा होता है उसमें हम क्या लगा देते हैं, पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड शर्करा होता है उसमें हम एल्डोज लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं, एल्डोज लगा देते हैं, ठीक है। और जो आपका पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन शर्करा होता है उसमें हम क्या लगा देते हैं, कीटोज। मीन्स दोनों में क्या आ रहा है अभी, ओज आ रहा है, ठीक है। क्या क्या लगा देते हैं, कीटोज, ठीक है। तो इनका सबसे लास्ट वाला, ठीक है, क्या लगा रहे हैं इसमें हम ओज लगा रहे हैं। क्या लगा रहे हैं, ओज, ठीक है, ओ एस ई। तो इनका सफिक्स क्या हो जाएगा आपका, ओज हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा भाई, कार्बोहाइड्रेट के नाम के अंत में कौन सा प्रत्यय या सफिक्स लगा देते हैं तो क्या लग रहा है अभी, ओज लग रहा है। तो क्या हो जाएगा आपका, ओज जो है प्रत्यय हो जाएगा आपका कार्बोहाइड्रेट का, ठीक है। क्या हो जाएगा, ओज जो है आपका कार्बोहाइड्रेट का प्रत्यय हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ कह रहा है जिन कार्बोहाइड्रेट में एल्डिहाइड मूलक होते हैं उन्हें क्या कहते हैं भैया, एल्डिहाइड मूलक यानी कि आपका क्या पाया जाएगा, सी एच ओ ग्रुप, और जिसमें सी एच ओ ग्रुप पाया जाता है उन्हें हम एल्डोज कहते हैं। क्या कहते हैं, एल्डोज कहते हैं, ठीक है। तो जिनमें आपका सी एच ओ ग्रुप या एल्डिहाइड मूलक पाया जाता है वो आपके एल्डोज कहलाते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा भाई, आपका आंसर हो जाएगा एल्डोज, ठीक है। आपने क्या लिखना है, एल्डोज लिखना है, ठीक। फिर जिन कार्बोहाइड्रेट में कीटो समूह, क्या अभी क्या था आपका एल्डिहाइड जो कि सी एच ओ होता है, अब क्या रहा है कीटो समूह जो कि क्या होता है आपका कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, इस तरह का समूह पाया जाता है, उन्हें क्या कहते हैं भाई, इस तरह के समूह को क्या कहते हैं, कीटोज कहते हैं। क्या कहते हैं भाई, कीटोज कहते हैं। जिनमें आपका एल्डिहाइड समूह पाया जाता है उन्हें एल्डोज कहते हैं, ठीक है। तो कीटोज और एल्डोज ये आपके दो शर्कराएं होती हैं कार्बोहाइड्रेट कार्बोहाइड्रेट की, ठीक है। कह रहा मोनोसैकेराइड में कौन सा मूलक होता है, ठीक है। मोनोसैकेराइड की अगर हम बात करें तो इनमें कह रहा कौन सा आपका मूलक होता है, ठीक है। मोनोसैकेराइड में कौन सा मूलक होता है, तो मोनोसैकेराइड में आपका कार्बोनिल यानी कि कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन जो है आपका ग्रुप पाया जाता है, ठीक है। इस तरह का आपका रेडिकल या मूलक पाया जाता है किसमें, कार्बोहाइड्रेट में, ठीक है। कौन सा, कार्बोनिल समूह, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, आंसर हो जाएगा आपका कार्बोनिल मूलक। क्या हो जाएगा, कार्बोनिल मूलक हो जाएगा, ठीक है। सेवंथ की अगर हम बात करें तो कह रहा है कार्बोहाइड्रेट क्या है, जो आपके कार्बोहाइड्रेट होते हैं वो क्या होते हैं। हमने देखा था कि जो आपके कार्बोहाइड्रेट थे वो या तो आपके क्या थे पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड थे या आपके पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन थे, ठीक है। क्या थे आपके, पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन, ठीक है। तो क्या हो जाएंगे आपके कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट आपके मौलिनी पॉलीहाइड्रोक्सी, ठीक है। क्या होते हैं, पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड होते हैं या आपके पॉलीहाइड्रोक्सी क्या होते हैं, कीटोन होते हैं, ठीक है। पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या पॉलीहाइड्रोक्सी आपके कीटोन क्या कहलाते हैं आपके कार्बोहाइड्रेट। पॉलीहाइड्रोक्सी मीन्स ये जो लिखा है आपका पॉलीहाइड्रोक्सी, इसका मतलब होता है कि इस पे बहुत सारे OH जो है लगे रहते हैं, ठीक है। कार्बन से बहुत सारे OH लगे रहते हैं, ठीक है।
ये अर्थ कह रहा है दूध में कौन सा कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, ठीक है, दूध में कौन सा आपका कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, आपने पढ़ रखा होगा, इसको हम कहते हैं लैक्टोज, ठीक है, ध्यान रहेगा ना, क्या होता है भाई, दूध में आपका लैक्टोज होता है, क्या होता है, लैक्टोज नाम का कार्बोहाइड्रेट आपका दूध में पाया जाता है, ठीक है। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर एट हो गया। क्वेश्चन नंबर नाइन की हम बात करेंगे, जो कि आपसे कह रहा है नाइन, कह रहे शहद में कौन सा मोनोसेकेराइड उपस्थित होता है, ठीक है, मोनोसेकेराइड शहद में आपका कौन सा होता है, तो ये आपको बताना है, ठीक है, कौन से मोनोसेकेराइड के कारण जो आपका शहद है वो मीठा होता है, स्वाद में कैसा होता है, मीठा होता है, तो भाई ये कैसा होता है आपका ग्लूकोज आपका क्या है, मोनोसेकेराइड है, क्या है भाई, मोनोसेकेराइड है, ठीक है, जिसकी वजह से जो है आपका शहद मीठा होता है, ठीक है, ग्लूकोज मोनोसेकेराइड की वजह से शहद आपका कैसा होता है, मीठा होता है, ठीक है। तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज ये आपके क्या होते हैं, मोनोसेकेराइड होते हैं, जो कि किससे मिलते हैं, डाइसेकेराइड के एक मॉलिक्यूल का जल अपघटन करने पर आपको मिलते हैं, ठीक है। जैसे कि हमने क्या पढ़ा था, सुक्रोज, क्या पढ़ा था भाई, सुक्रोज क्या है आपका, डाइसेकेराइड है, ठीक है, क्या है आपका, डाइसेकेराइड। इसमें आप जल डाल दोगे, जल अपघटन कर दोगे तो आपको क्या मिलेगा भाई, ग्लूकोज मिलेगा और आपको प्लस क्या मिलेगा, फ्रक्टोज मिलेगा, ठीक है, क्या मिलेगा, फ्रक्टोज। तो ये जो ग्लूकोज और फ्रक्टोज है ये आपके क्या है, मोनोसेकेराइड, जबकि आपका जो सुक्रोज है वो कैसा है आपका, डाइसेकेराइड है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई, ग्लूकोज जो है ये क्या है आपका मोनोसेकेराइड, जिसके कारण शहद आपका कैसा होता है, मीठा होता है, ठीक है। दस कह रहा है महत्वपूर्ण डाइसेकेराइड कौन सा है भाई, सबसे महत्वपूर्ण डाइसेकेराइड कौन सा आपका, जो हमने अभी पढ़ा था, क्या पढ़ा था, सुक्रोज, क्या पढ़ा था, सुक्रोज आपका इंपॉर्टेंट डाइसेकेराइड है, जिससे हमें क्या मिलता है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज मिलता है, ठीक है, क्या मिलता है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज। तो भैया आपका इंपॉर्टेंट डाइसेकेराइड क्या हो जाएगा, सुक्रोज हो जाएगा, क्या हो जाएगा, सुक्रोज हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन पूछ रहा है कि कार्बोहाइड्रेट का मुख्य कार्य क्या होता है। भाई कार्बोहाइड्रेट लेने से हमें इंस्टेंट एनर्जी मिलती है या तुरंत ऊर्जा मिलती है, ठीक है, तो इनका काम क्या हो जाएगा, तुरंत ऊर्जा देते हैं हमें ये, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट का मुख्य कार्य ऊर्जा देना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कह रहा ग्लूकोज का सूत्र क्या है, भाई ग्लूकोज और फ्रक्टोज इनके सूत्र एक ही होते हैं, ठीक है, किसके, ग्लूकोज और आपका क्या होता है, फ्रक्टोज, इनके सूत्र तो सेम होते हैं, ठीक है, क्या होता है इनका मॉलिक्यूलर फार्मूला, ठीक है, एम एफ क्या होता है वे दोनों का एम एफ कैसा रहता है, सेम रहता है, ठीक है, लेकिन दोनों के स्ट्रक्चरल फार्मूला या संरचनात्मक सूत्र में अंतर होता है, ठीक है, क्या होता है अभी, दोनों के स्ट्रक्चरल फार्मूला या संरचनात्मक सूत्र में क्या होता है, अंतर होता है, ठीक है, इतना याद रखना है। और सूत्र क्या होता है इन दोनों का, C six H twelve O six, क्या रहता है अभी, C six H six, C six H twelve O six, ठीक है, ओ सिक्स, ये दोनों के लिए कैसा रहता है, सेम रहता है। जब इनका संरचनात्मक स्ट्रक्चर बनाया जाता है तो एक में आपका एल्डिहाइड ग्रुप होता है, दूसरे में क्या होता है आपका कीटोनिक ग्रुप होता है, ठीक है। फर्स्ट कार्बन पे क्या लगा रहता है आपका एल्डिहाइड ग्रुप लगा रहता है, जबकि एक में दूसरे कार्बन पे क्या लगा रहता है आपका कीटोनिक ग्रुप लगा रहता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा भाई, ग्लूकोज का सूत्र क्या हो जाएगा C six H twelve O six, ठीक है। तो इस तरह से आपका फर्स्ट यूनिट के जो वेरी शॉर्ट आंसर थे या वन लीनियर क्वेश्चन आंसर थे उनको हमने डिस्कस किया था। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। और अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, share the video.